तो स्वागत है आपका फिर से एक नए कंपैरिजन वीडियो में और इस वीडियो में कंपेयर करने वाला हूँ Redmi Note 13 5G versus Infinix GT 10 Pro। इन दोनों फ़ोन को मैं कंपेयर करने वाला हूँ और इस वीडियो के लास्ट तक आपको पता चलेगा कि कौन सा फ़ोन बेस्ट हो सकता है आपके लिए और कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस कंपेरिजन वीडियो को। मैं हूं वसीम और आप देख रहे हैं influencer Waseem YouTube channel. Channel पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इन दोनों के Display से। तो देखिए redmi note 13 5G में आपको एक एमोलेड Display मिलता है जो कि 6.67 इंचेस में है और 395 ppi पर बेस्ड है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इसमें आपको मिलता है और 1000 निट्स पीक ब्राइटनेस मिलती है। तो इस तरह से ये redmi note 13 5G का Display होता है। बात करें अगर हम Infinix gt 10 pro की, तो देखिए इसमें 6.67 इंचेस में एक एमोलेड Display मिलता है जो कि 403 ppi पर बेस्ड है और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। 900 निट्स पीक ब्राइटनेस मिलती है। ये है Infinix gt 10 pro का Display. तो देखिए Display जो है वो दोनों ही बेटर हैं, दोनों ही अच्छी क्वालिटी के साथ आते हैं, लेकिन दोनों में से एक Display अगर आपको चूज़ करना है तो देखिए redmi note 13 5G या फिर infinix gt 10 pro का करना है, ये मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो देखिए कैमरा के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो देखिए कैमरा जो है
redmi note 13 5G में मेन कैमरा 108 MP में है, सेकेंडरी कैमरा अल्ट्रा वाइड है जो कि 8 MP में है, 2 MP में मैक्रो कैमरा मिलता है।
और फुल एच डी वीडियो रिकॉर्ड आप यहाँ से कर सकते हैं with 30 F P S. Infinix gt 10 pro के हम रेयर कैमरा की बात करें तो इसमें आपको ट्रिपल रेयर सेटअप देखने को मिलेगा। 108 MP में मेन कैमरा मिल जाएगा और 2 MP में मैक्रो कैमरा मिल जाएगा और जो थर्ड कैमरा है डेप्थ वो आपको 2 MP में मिलेगा। तो इस तरह से ये कैमरा हो जाते हैं Infinix gt 10 pro के। साथ में आप यहाँ से 4K video record कर सकते हैं विद 30 FPS, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और साथ में आपको EIS का सपोर्ट भी इसमें देखने को मिलेगा। तो हम बात करें अगर हम यहाँ पर सेल्फी कैमरा की, तो देखिए selfie camera Infinix Note 30 5G में आपको मिलेगा 16 MP में फुल एच डी वीडियो रिकॉर्ड आप यहाँ से कर सकते हैं। Selfie camera Infinix gt 10 pro में जो मिलेगा वो 32 MP में है और यहाँ से आप वाइड एंगल मतलब वाइड एंगल कैमरा ये और फुल एच डी वीडियो रिकॉर्ड आप यहाँ से भी कर सकते हैं। तो देखिए Infinix gt 10 pro और redmi note 13 5G इन दोनों के कैमरा में से अगर आपको कोई एक कैमरा अच्छा कैमरा चाहिए तो आप यहाँ पर अगर मैं विनर कैमरा बताऊँ सबसे अच्छा कैमरा कौन सा है, तो देखिए Infinix gt 10 pro का कैमरा अच्छा है redmi note 13 5G के कंपैरिजन में। 4K video recording का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है और redmi note 13 5G में फुल HD का मिलता है। तो वैसे तो दोनों ही कैमरा ठीक है, लेकिन विनर जो है वो Infinix gt 10 pro है। चलिए बात करते हैं अब हम चिपसेट की। तो देखिए चिपसेट जो है वो MediaTek Dimensity 6080 मिलता है आपको redmi note 13 5G में, जो कि 6 nm पर बना है। CPU की बात करें तो ऑक्टा कोर है ये। और Infinix gt 10 pro में अगर हम चिपसेट देखें तो देखिए इसमें MediaTek Dimensity 8050 chipset है जो कि 6 nm पर बेस्ड है। ऑक्टा कोर CPU के साथ ये भी आता है और ये भी 6 nm पर बेस्ड है। तो देखिए अब आपके मन में क्वेश्चन होगा कि यार Gaming के लिए या फिर अच्छी परफॉर्मेंस कौन सा फ़ोन दे सकता है, तो Infinix gt 10 pro जो है अगर आप इसमें Gaming वगैरह करेंगे तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस आपको ये देगा redmi note 13 5G के कंपैरिजन में। बात करूं अगर मैं यहाँ पर OS की, तो देखिए OS आपको दोनों में एंड्रॉयड 13 देखने को मिलेगा।
और battery की चलिए बात कर लेते हैं तो देखिए battery जो है वो पाँच हज़ार एम एच का आपको मिलेगा redmi note 13 5g में, जो कि 33 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। Infinix gt 10 pro की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच का battery मिलता है, साथ में आपको 45 वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है, जो काफ़ी अच्छी बात है और बहुत ही कम टाइम में फ़ोन को चार्ज कर देगा। तो टाइम आपका काफ़ी बचने वाला है battery चार्जिंग में, तो यार ये काफ़ी अच्छी बात है। और एन एफ सी आपको मिल जाएगी Infinix gt 10 pro में, जबकि redmi note 13 5g में नहीं मिलेगी। लाउड स्पीकर्स मिल जाएंगे और ऑडियो जैक भी आपको मिल जाएगा यहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव एम का दोनों ही फ़ोन में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। मैंने आपको बता दिया है कि कैमरा में, चिपसेट में और battery में कौन सा फ़ोन बेस्ट है, लेकिन अभी Display का जो है वो थोड़ा सा कन्फ्यूज़न रह गया होगा आपको, तो चलिए वो भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। और अगर आपको चाहिए कि यार सबसे अच्छा फ़ोन, या फिर आप चाहते हो कि लॉन्ग लास्टिंग फ़ोन हो, अभी भी आपको अगर आपने अगर डिसाइड नहीं किया है कि आपको कौन सा फ़ोन बाय करना चाहिए, तो चलिए मैं आपको ओवरऑल बता देता हूँ। अगर आप चाहते हो एक अच्छी Gaming, राइट, तो आप Infinix gt 10 pro को बाय करें। और आप चाहते हो आपका कोई Gaming का काम नहीं है तो फिर आपको Infinix gt 10 pro buy करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये अन अननेसेसरी हो जाएगा। तो redmi note 13 5g जो है वो कम प्राइस में आपको एक अच्छा फ़ोन मिल जाएगा और लॉन्ग लास्टिंग भी है, लोगों का काफ़ी ज़्यादा विश्वास भी रहता है Redmi Xiaomi की तरफ। Infinix gt 10 pro आप तभी बाय करें अगर आपके हायर टास्क हैं, या फिर आप Gaming करना चाहते हो, या फिर एक आपको बहुत ही अच्छा कैमरा चाहिए, या फिर मैं डायरेक्टली बोलूँ तो आपको फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग चाहिए, तो आप Infinix gt 10 pro की तरफ जाएँ। अदरवाइज़ जो अच्छा फ़ोन है वो redmi note 13 5g है। अब मेरा ऐसा मतलब नहीं है कि Infinix gt 10 pro बेकार है, ये फ़ोन अच्छा है, विनर है। और मैं बात करूँ अगर ओवरऑल तो आज की वीडियो का जो विनर फ़ोन है ना वो भी Infinix gt 10 pro ही है, लेकिन redmi note 13 5g ये फ़ोन अच्छा है क्योंकि आपको इसमें कम बजट में अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं और आपका इतना बड़ा कोई ज़्यादा काम नहीं है, तो redmi note 13 5g buy करें। I hope आपको क्लियर हुआ होगा, सब कुछ समझ आया होगा। और आपका कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो कमेंट्स में ज़रूर बताना। So thanks for watching this video.